एक टिनेजर को अपने ग्रैंट फादर के हाँ उसके मर्जी के खिलाफ रहने के लिए छोड़ दिया जाता है यह बहुत ही मिस्ट्रियस था और इनकी फैमिली के बहुत सारे सिक्रेट से इस टिनेजर को स्लोली स्लोली पता चलते हैं इस मूवी के जो ट्विस्ट है और जो टन्स आते हैं इस वज़य से इस मूवी के बारे में आपको मैं ज्यादा कुछ बता नहीं सकता मुझे पर्सनली यह मूवी बहुत ही अच्छे लगे क्योंकि अलग टाइप का हॉरर था अब बीना किसी दिरी के यह किसी से बात कर रही है चांस कहती है मुझे लगा था कि मैं इस फैमिली का पार्ट वरूंगी इसलिए मैंने सब कुछ किया अब उसने क्या किया था यह मैं अब पता चलेगा जिस फैमिली के यहाँ बात हो रही थी इस फैमिली का नाम है सिंक्लियर यह जरा पास्ट की ब उसे जादा कुछ भी नहीं बोलती उसे कहती है तुम्हें सिर्फ वन डे का सस्पेंशन मिला यह बहुत यह अजीब बात है एक्च्वल में प्रिंसिपल ने चांस के ग्रैंडफादर को कॉल किया था ग्रैंडफादर यह बहुत ही इंफ्लूइंशल आदमी है इसी वजह से श चाको है यह बहुत ही अजीब था तो चांस की मदर उसे चाको ले लेती है चांस को एक सिस्टर है तो मदर कहकर जाती है कि इसका अच्छा सा खयाल रखना रात में हम चांस को प्लड़ ट्रांस्प्यूशन करता हुआ देख सकते है पर यह अजीब तरीके से हो रहा है यह व बात कर दूँगे तुम सिर्फ देखती रहना चांस ने कहा अगर और भी तुमने कुछ कहा तो फिर समय तुम्हें मारोंगे लटकी सुनी नहीं और चांस उसे फिर से बहुत मारती है फिर से प्रिंसिपल का कॉल चांस के पैरेंट्स को गया नेक सिन में हम देखते हैं चां इस सब की कंडिशन बहुत ही खराब है जून के ब्रदर और सिस्टर से कहती है कि वह भी बहुत ही वीक लोगों पर प्रेग कर रहे है अब इस इनफॉर्मेशन से हमें पता चलता है कि यह वेंपायर की फैमिली है हमें प्रिवेस सीन में दिखाया गया था कि चांस को प्लड चाहिए कुछ ना कुछ तो चेंज होना ही चाहिए अगस्ट इसके लिए मानने नहीं वाले जून कहती है कि अब मुझे इस फैमिली से दूर रहना चाहिए उसकी फैमिली है जिसकी वो केर करती है एक्शल में जून का हजबर इस सिंगलेर फैमिली का मेंबर नहीं है वो सिर्मोनी होती है इस सिर्मोनİ के अकोर्डिंग व सब पानाव करता है और पास्वपल बन जाते है इस तरह से हंडेड इयर्स दक यह करेंगे तभी जून फ्री होगी है जून इसके लिए भी नहीं मानते तुम सिर्फ एक हर्वेस्ट करना और तुमारी बड़ी बेटी को हम दर मिलेगा इसलिए उसे अपने खुद की बेटी देनी बड़ेगी पर इसके पास एक प्लान है वो फिस चांस को स्कूल से निकालती है और डारेकली ग्रैंडबा के पास लेकर आती है चांस को यह सही नहीं लगता वो यहां नहीं रह सकती है वो कहती है मैं जो भी ट्रबल कर रिया है और अब उसे वो होम स्कूल करेंगे यह सब चांस के मरजी के खिलाफ हो रहा था तो अगस्टो से समझाते हैं यह जो भी है यह तुम्हारे लिए बहुत इंपोर्टन्ट है अगर तुम चाहो तो कभी भी यहां से जा सकते हो पर तुम फिर फैमिली का कभी भी पार नहीं बनोगे एक दिन चांस यहां से भाग रही थी और उसे उसके अंकल नोवेंबर ने रोक लिया उसके अंकल उसे कहते हैं अगर तुम शायद धूप में चलीगे तुम्हारी स्कीन बर्न होने लगेगे चांस को यह पता है पर जादा कुछ वो सन में नहीं रहती थी थे उसके अंकल उसे कहते हैं कि एक घंडा भी अगर तुम इस सन में रही तुम्हें इतने तगलीफ होगी कि लगेगा कि खुद खुशी कर लेनी चाहिए उसे समझाते हैं इस फैमिली में तुम्हें पावर और स्टेटस सब कुछ मिलेगा चांस को यह सब नहीं चाहिए था उ और अगर वो खुशती है कि हम है कुन अगर कहते हैं कि दुनिया में जो भी कलत है यह ड करते हैं कि हमारे पास बहुत सारा टाइम है चिर से फार लेन शिक थाम हैं तुम्हे ने चुका है फिर से हर्वेस्ट का दीन आ चुका है याने कि उनकी सेरेमोनिय आज चांस किचन में आई तो वहां की शेफ को देखकर डर गए तो क्यों वहां नया था वो चिलाई तो उसके पास उसके मदर फादर आया उन्हें देखकर वो सप्राइस थे आज वो भी हर्वेस्ट के लिए आये हुए है जैसे कि मूवी के फर्स में हमने देखा था कि चांस से कोई बात कर रहा है यह लड़की चांस से कहती है कि आज की रात का 5000 सालों से वेट हो रहा था इसके बाद मूवी में चांस ने जो शेफ देखा इस कैरेटर की स्टोरी हमें पता चलेगी इसका न सिड्नी के पास हो गया वो फूड नहीं खा रहा था तो अपने हतों से उसने उसे मार डाला सिड्नों को एक आदध होती है हमेशा एक फूड ट्रक के पास जाकर वहां से कौफी लेकर आता है चार सालों से हर दिन वह यहीं जगा पर आकर कौफी लेता है इसके बाद हम लेती यह सिड्नी के बॉस को बहुत ही अजीब लगता है तो इसी वज़े से इस काम के लिए वो मना कर रहा था अगले दिन सिड्नी फिर से कौफी लेने के लिए के लिए वहाँ पर दो लड़किया काम करती है एक का नाम है में और दूसरी का नाम है डकोटा डकोटा को जून और उसके कुछ सातिधार है जून सिड्नी को अलग-अलग पोईजन दिखाती है और सिड्नी उसे पहचान भी लेता है यानि कि वो अपने क्राफ में बहुत माहिर है वो फिर उसे कहती है कि आज राद तुम्हें मेरे लिए काम करना है वो अब अपने फादर अगस्ट क मारने वाली है उनके खाने में पोईजन मिलाने का काम वो सिड्नी को देते हैं सिड्नी का बॉस कहता है कि तुम्हें एक काम नहीं लेना चाहिए तभी जून सिड्नी के बॉस पर ही एक चाकु लगा कर उसे काम करवाने के लिए मजबूर करती है इसके बाद सिड्नी के काम क होना पड़ता है मुझे बता क्या तुम मुझे मारने के लिए आये हो सिड्नी कन्फीज हो कया तो अगस्ट हसने लगता है तो कहता है कि मैं जोक कर रहा था जुन का जो भी प्लैन है इसके बारे में उसे पता है, मिकी रेस्टोर्ण में सीडनी के बोस पर नजा रख रहे थे सीडनी के बोस मेकी से बोचता है कि तुम्हें इसके बदले में क्या मिलने वाला है वो कहती है कि अगर जुन सक्सेड होगे तो मैं भी फैमिली का पार्ट बन जाओंगे, सीडनी का बोस कहता है मुझे भी तुम्हारे ब्लैन में एड़ कर लो यह बात ही कर रहे थे तभी वहाँ नोवेंबर आ गया उन्हें नोवेंबर को मारने की कोशिश की उसके साथ उसका बैक अप भी था नेकसिन में देखते है कीचन में सब लोग बात कर रहे थे यहाँ पर जून ऑगस चांस और सिड्नी भी था सिड्नी कुक कर रहा था तो चांस उसकी ब्लेट से एक स्प्राउट उठाती है सिड्नी डर गया और उसे खाने के लिए मना कर देता है चांस मानने रही थी तो जून भी उसे बहुत डाटती है एक्च्वल में यही स्प्राउट पोईजन है इसके बाद अगस सिड्नी को एक रूम में लेकर गये वह आवर उसे निव कपड़े थी है वह से कहते है आज तुम हमारी फैमिली की तरह ड्रेस अप करना किसी का ध्य जान नहीं था तो चांस ने स्प्राउट खा ही लिया सिड्नी उसे बचाने के लिए मिल्क देता है चांस ने बहुत ही थोड़ा खाया था और मिल्क से यह पोईजन डायलूट हो जाएगा रात में अगस्ट सिड्नी के पास आकर उसे मीट देकर जाता है कहता है यह बहुत ह हाई कॉलिटी मीट है डिनर कुक होने के बाद जून सिड्नी के पास आई सिड्नी कहता है अगस्ट को पोईजन के बारे में पता है जून को ऐसा नहीं लगता सिड्नी पोचता है तुम उसे मारना क्यों चाहती हो जून कहती है कि वो कुछ बिलिवस के साथ जीता है वो बिल दिनर कुक किया है तो respectfully वह उसे खाने के लिए देता है सिड्नी को जूप चाप खाना ही पड़ता है इसके बाद डिनर टेवल पर यह अपना रिच्वल कंप्लीट करते है इसे इन सब की पावर इलिवेट होगी चांस इस डिनर टेवल पर नहीं थी सिड्नी उसके पास गया कह कहता है कहता है मैं इन कोर्स के लिए मैं अपनी भूग बचा करगना चाहता हूं जून ने एक खाने का प्रिटेंड किया पर यह वो निगल नहीं पाई ऑगस्ट का शक कन्फरम हो गया वो जून से कहता है कि तुम अपनी सफाय में क्या कहना चाहती हो वो कहती है हम सब की हा आवर जाईये थी इसलिए उसने किया था अगस्ट कहता है कि मुझे पता था तुम ऐसा ही कुछ करोगी पर तुमसे मैंने अल्रेडी बदला ले लिया है मैंने तुम्हारी बेटी के पास किसी को भीजा था यहाँ पर जिस बेटी की बात हो रही है यह जून की छोटी बेट इसके हजबंड को भी उन्होंने मार डाला इसके बाद ये सब मिलकर जून और उसके हजबंड को खाड़ डालते हैं अगस्ट के लोगों ने सीडनी को ले जाकर बांढ दिया वहाँ पर था वही बर्हां डेकोटा को भी देख सकते हैं सिडनी बुचता है तुम यहां क्यू लगा तुम मुझे लाइक करते हो इसी वजह से मुझे और मेरी फ्रेंड को उन्होंने किड्नाप कर लिया अब डेकोटा और सीड्नी को उपर ले जाया जाता है अगस्ट सबसे कहता है कि सीड्नी बहुत ही लॉयल है अपने कॉंट्रेक को कंप्लीट करने के लिए उसने है अगस्ट कहता है अगर तुमने अपने बॉस को मार डाला तुम्हें भी मैं अपने फैमिली में शामिल कर लूँगा सीड्नी करने ने वाला था बॉस कहता है इसने तुम्हारे यूज किया है जिन भी लोगों को तुम मारते थे इनका कॉंट्रैक लेता था सब पैसे वो सिड्नी ये बात सुनकर डिस्टब हो गया तब उसके बॉस ने उसे मारने की कोशिश की सेल्फ प्रोटेक्षन के लिए सिड्नी उसे मार डालता है अब ऑगस्ट इस गेम को चेंज करता है वो डकोटा से कहता है अगर तुमने चांस को मार डाला तो तुम्हें मैं छोड़ दूँगा चांस उन्हें कहीं मिल नहीं रही थी तो उसे ढूनने के लिए अपने एक असैसिन को उन्होंने भेजा चांस छुपकर दो नाइव उसके आख में डाल देती है वो कुछ भी देख नहीं पाती पर फिर भी उसने चांस को पकड़ लिया गसिट्टे गसिट्टे वो ग्रैनपा के पास उसे लेकर आई ग्रैनपा चांस को भी एक प्रिपोजिशन देते है यह था है अगर तुनने डेकोडा को मार डाला तुम्हें भी में फ्रीडम दे दूँगा चांस इस पर सोचने लग गए उसने नाइफ उठाई और डेकोडा को मारने लग गए इस रोट कर रही है जिस लड़की से वो बात कर रही थी अब उसे पता चलता है कि उसकी सिस्टर है जो बड़ी हो चुकी है चांस पूछती है कि यह कैसे पॉसिबल है उसकी सिस्टर गई दिये वैंपाइर्स के लिए टाइम में बहुत इलग चीज़ है चांस को अब यहाँ सब से उसे क्लेर होती है चांज की सिस्टर उसे पताती है कि हम सब राज करा है उसे मारने के लिए बहुत सारी कोशिश हुई है पर आज की राद ही सब से जादा important है इसके बाद फिर से अगस सिंद्ने से से बुश्चता है क्या तुम अब हमारी family जॉइन करना चाहते हो सिंद्नी इसके लिए हा कहता है, वो किस्ट कहता है, अब हमें तुम्हारी ज़रूत नहीं है, तुमने ब्रेवरी दिखाई, तुम्हें जल्दी से हम मार डालेंगे, पर डेकोटा और उसकी फ्रेंड को वो तरबा तरबा कर मारने वाले हैं, ये फिर इन सब को सैक्रफाइस की जगा पर लेकर आते हैं, सिड्नी को ये मार नहीं वाले थे, तभी सिड्नी काउंट डाउन करना स्टार्ट करता है, जब काउंट डाउन खतम होता है, तो सब लोग अचानाक से मरने लग जाते हैं, काउंट डाउन खतम होते हैं, पोईजन काम करने लग गया है, एक्चॉल में सिड् लेका है कि मुझे पता था April-June को मारने वाला है उसने अक्च्च्वल में June को ही poison कर दिया था मारने के बाद सब लोगोंने June को टेस्ट किया इसी वजह से यह सब poison हो गए थे सिर्फ April June से प्यार करती थी तो इसी वजह से उसे खा नहीं सकती थी, उसकी लाइफ बच गई, एपरिल कोई पावर नहीं चाहिए थी, तो यह सब छोड़ कर वो चली जाती है, अगस्ट बहुत ती रीच था, उसके घर में बहुत सारी वैल्यूबल चीजे है, यह सब चीजे डेकोटा उठा कर लेकर जाती है, इसके बाद हम कहता है, वो मैं ही हूँ, जब वो चोटा था, तो अपनी सिस्टर से जुदा हो गया था, वो अपने फादर के साथ रेता था, और फादर ने भी सूसाइड कर ली थी, उसकी लाइफ बहुत इखटिया थी, सब ट्रैजेडी की वज़े से, वो सिरियल किलर बन गया था, बहुत अनफेर था, उसके बहुत सारे साल बरबात हो गया, मैंने उपर की दुनिया से डील करकर, इस सब साल तुम्हें दे दिये है, चांस कहती है, कि ये लाइफ तुम्हें मिलनी चाहिए थी, मैं तो ये डीजर भी नहीं कर दिये, उसकी सिस्टर उसे बहुत ही प्यार कर और वैंपायस पर अब वो राज करेगी, इसी के साथ है मुवी एंड हो जाती है, इस मुवी की वर्ल्ल विल्लिंग मुझे बहुत ये अच्छी लगी है, आपको भी अगर वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मुव